मेरे प्यारे बच्चों, आज मैं आराध्या हिंदी पाठ्यपुस्तक जो है आपकी, उसका पार्ट दस, गांव की सैर, ये आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ। गांव, आप कुछ बच्चे गए होंगे गांव, गांव आपने देखा भी होगा, नहीं भी देखा होगा। जैसे हम सब शहर में रहते हैं तो गांव जो है कैसा होता है, वहाँ का माहौल क्या होता है, वो इस पाठ में हम पढ़ेंगे। पाठ पढ़ रही हूँ। छवि के चाचा जी गांव में रहते हैं, वे वहाँ खेती करते हैं। छवि के पिताजी का शहर में व्यापार है। छवि नाम की एक लड़की है जिसके चाचा जी कहाँ रहते हैं? गांव में रहते हैं। वे तो गांव में खेती करते हैं, परंतु छवि के जो पिताजी हैं वो शहर में रहते हैं और वे व्यापार करते हैं। वे शहर में ही रहते हैं। छवि भी शहर में ही पली बड़ी है। पिताजी कभी कभार गांव जाते रहते हैं, परंतु छवि कभी गांव गई हो ऐसा उसे याद नहीं आता। वह बहुत दिनों से पिताजी से गांव ले चलने के लिए कह रही थी। तो छवि जो है वो शहर में पली बड़ी है, उसे ध्यान नहीं है कि वो गांव कब गई है, इसलिए वो अपने पिताजी से गांव जाने के लिए कहती है। पिताजी ने उसे दशहरे की छुट्टियों में गांव ले चलने का वादा किया था। तो उसके पिताजी उसे कब ले जाना चाह रहे थे? दशहरे की छुट्टियों में। दशहरे की छुट्टियों में छवि अपने माता पिता के साथ गांव गई और दशहरे की छुट्टी में वो अपने माता पिता के साथ गांव जाती है। गांव में उसका चचेरा भाई समीर रहता है। चचेरा भाई यानी कि चाचा का लड़का। समीर के लिए उसने अपनी मम्मी से एक सुंदर खिलौना मंगवाया। उसके मन में गांव जाने की तीव्र इच्छा थी। समीर के लिए वो क्या लेकर गई थी? खिलौना। ठीक है, उसे गांव जाने की बहुत इच्छा थी, वो गांव देखना चाहती थी कि गांव कैसा होता है। गांव पहुंचकर छवि ने देखा कि वहां के घर शहरों के घरों की तरह पक्के नहीं हैं, यहाँ छप्पर वाले घर अधिक हैं। उसने क्या देखा कि गांव में जो घर हैं वो शहरों की तरह पक्के नहीं हैं, सीमेंट के और उसके बने हुए हैं, ज़्यादातर कच्चे मिट्टी के बने हुए घर हैं, जो घास फूस की उसकी छतें होती हैं या खपरेल की वहाँ पर छतें हैं। बस एक दो कुछ मकान है जो सीमेंट और ईंटों से बने हुए हैं, बाकी सभी कैसे हैं? कच्चे हैं। घर पहुंचकर छवि ने समीर को खिलौना दिया। खिलौना पाकर वह बहुत खुश हो गया। चाचा चाची भी उसे देखकर बहुत खुश हुए। समीर ने छवि का हाथ पकड़ा और बोला, चलो दीदी, तुम्हें बंदर का तमाशा दिखाकर लाऊं। दोनों बंदर का तमाशा देखने चल पड़े। तो गांव पहुंचकर छवि ने समीर को क्या दिया? खिलौना दिया, जिससे वो बहुत खुश हो गया। और फिर वे दोनों क्या क्या तमाशा देखने गए? बंदर का तमाशा देखने गए। समीर छवि को गलियारों में घुमाता बरगद के वृक्ष के पास ले गया। गलियारों में यानी गांव में जो गलियां होती हैं वहाँ से ले जाकर एक बरगद के वृक्ष के पास ले गया। छवि ने देखा एक मदारी बंदर का तमाशा दिखा रहा है। वह डमरू बजा रहा था, एक बंदरिया नाच रही थी, सब बच्चे ताली बजा बजा कर हंस रहे थे। आपने अक्सर पहले बंदर बंदरियों का तमाशा दिखाने मदारी आया करते थे, लेकिन आजकल हम बड़े बड़े शहरों में ये हमें देखने को नहीं मिलता है। ये गांव में अधिकतर देखने को मिलता है। कुछ देर बाद तमाशा खत्म हो गया। घर के आंगन में आम, अमरूद और नीम के वृक्ष थे। समीर का जो आंगन जो था उसमें कौन कौन से वृक्ष थे? आम, अमरूद और नीम के वृक्ष थे। समीर ने छवि को अपनी गाय, भैंस, बैल तथा बछड़े दिखाए। समीर ने कौन कौन से पशु पाल रखे थे समीर के घर में? गाय, भैंस, बैल और बैल और बछड़े। ये देखिए आप, ये उसके थे। चाचा जी ने छवि के लिए सरसों का साग तथा मक्के की रोटी बनाई। ठीक है, छवि ने क्या, छवि के लिए बनवाया गया? सरसों का साग और मक्के की रोटी। छवि को यह भोजन बहुत स्वादिष्ट लगा। अगले दिन छवि समीर के साथ खेतों की सैर करने के लिए गई और उसे जो खाना था सरसों का साग और मक्के की रोटी बहुत टेस्टी लगा था, बहुत अच्छा लगा। और अगले दिन वो समीर के साथ कहाँ पर सैर करने के लिए जाती है? खेतों में। गांव में जो खेत होते हैं उसे देखने जाती है। उसे खेतों में खिली पीली सरसों बहुत अच्छी लगी। सरसों जो है पीले पीले फूल होते हैं, बहुत ही सुंदर दिखता है। दो दिन गांव में रहकर वह माता पिता के साथ शहर लौट आई और दो दिन वह गांव में रुकती है और वापस अपने शहर आ जाती है। उसने अपनी सहेली प्रभा को बताया, गांव के लोग बहुत बड़े सभ्य और सीधे होते हैं। फिर वो अपने वहाँ जाकर अपनी सहेली जो थी प्रभा उसे बताती है कि गांव के लोग बहुत सभ्य, संस्कारी, सीधे होते हैं, बड़ी नरमी से बात करते हैं। उनके घर कोई भूखा जाए तो भोजन खिलाते हैं, प्यासा जाए तो पानी पिलाते हैं। वे लोग बड़ी मेहनत करके अनाज पैदा करते हैं। गांव की जलवायु अच्छी होती है। गांव में बहुत ज़्यादा गर्मी भी नहीं होती है। वहाँ की जलवायु अच्छी होती है क्योंकि खेत होते हैं, पेड़ पौधे लगे हुए होते हैं, शुद्ध हवा होती है, वहाँ प्रदूषण नहीं होता है।
लोग स्वस्थ और बलवान होते हैं। वहाँ के लोग कैसे होते हैं? स्वस्थ और बलवान, मतलब बिना रोगी, उन्हें कोई रोग नहीं होता है और बलवान होते हैं। शहर की भीड़ भाड़ और शोरगुल से गांव कोसों दूर है। यानी शहर में जिस तरह से भीड़ भाड़ है, गाड़ियों की आवाज़ है, प्रदूषण है, इन सब चीज़ों से गांव बहुत ही दूर है। गांव में ये चीज़ें हमें देखने को नहीं मिलती है। ये आपका बुक का वर्क है, इसको और पीडीएफ से देखकर आपके इसके उत्तर जो है आपको कॉपी में लिखने हैं। ये उत्तर यहाँ दिए हुए हैं, ये है, ठीक है, ये प्रश्न उत्तर है जिसे आप कॉपी में करेंगे। तो आपको ये चैप्टर समझ में आ गया होगा, गांव की सैर। इस वीडियो को एक से दो बार आप ज़रूर देखिए। ये है आपके कठिन शब्द, शब्द बनाओ, वाक्य बनाओ, किसने किससे कहा, ये पूरा वर्क जो है आपका कॉपी वर्क है जो आपको हिंदी टेक्स्ट की कॉपी में नीटली करना है। Okay, thank you.